नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080, आज चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि और दिन रविवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 31 मार्च सन 2024। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। देश भर के करोड़ों लोगों के लिए खुशखबरी, एलपीजी सिलेंडर पर 1 अप्रैल से तीन सौ रुपए की छूट। लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने घोषणा पत्र समिति का किया ऐलान, हरियाणा के बड़े जाट नेता को मिली जगह है। रेवाड़ी जिला सचिवालय पहुंचे दर्जनों गांव के किसान, ओलावृष्टि से बर्बाद हुई गेहूं की फसल, डीसी को सौंपा ज्ञापन, राव इंद्रजीत बोले विशेष गिरदावरी होगी। हरियाणा शिक्षा विभाग ने एडमिशन नियमों में किया बदलाव, अब इस उम्र के बच्चे को भी मिलेगा पहली कक्षा में दाखिला। चरखी दादरी के आड़तियों ने दिया धरना, सरसों खरीद का जताया विरोध, मंडी से बाहर के एजेंट बनाए जाने पर भड़के। हरियाणा में टोल दरों में बढ़ोतरी का विरोध हुआ शुरू, संघर्ष समिति ने आंदोलन करने की दी चेतावनी। हिसार में भाजपा की विजय संकल्प रैली, सीएम सैनी बोले पार्टी ने गरीब का बेटा मुख्यमंत्री बनाया, बिना खर्ची और पर्ची के नौकरी दे रहे हैं। हरियाणा पुलिस का 1 अप्रैल से स्पेशल ऑपरेशन, गाड़ी के शीशों पर ब्लैक फिल्म मिली तो दस हजार रुपये का जुर्माना, डीएसपी व एसपी को मिली जिम्मेदारी। रोहतक में एसकेएम की राष्ट्रीय बैठक, बोले भाजपा को करेंगे बेनकाब, अलग अलग प्रदेशों में चल रहे किसान आंदोलनों को बनाएं जन आंदोलन। हरियाणा के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए जरूरी खबर, ऑनलाइन फीस होगी जमा, मिलेगा प्रशिक्षण। लखनऊ सुपर जायंट्स ने इंडियन प्रीमियर लीग 2024 में पंजाब किंग्स को 21 रन से हराया। 21 साल के तेज गेंदबाज मयंक यादव ने डेब्यू मैच में 3 विकेट झटके। और नरसिम्हा राव समेत 4 शख्सियतों को भारत रत्न दिया गया, चारों को मरणोपरांत यह सम्मान मिला। लालकृष्ण आडवाणी को आज यानी 31 मार्च को दिया जाएगा। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा के कई जिलों में मौसम का मिजाज बदलने की वजह से बारिश व ओलावृष्टि हुई है। सबसे अधिक नुकसान रेवाड़ी जिले को हुआ है। रेवाड़ी के धारूहेड़ा के दर्जनों गांव में ओलावृष्टि होने से गेहूं की फसल लगभग नष्ट होने की कगार पर पहुंच चुकी है। मौसम विभाग ने बारिश और ओलावृष्टि के बाद अधिकतम और न्यूनतम तापमान का पूर्वानुमान जारी किया है। विभाग ने कहा है कि मौसम में बदलाव के कारण दिन के अधिकतम तापमान में करीब नौ डिग्री सेल्सियस की गिरावट आएगी, तो वहीं तीन अप्रैल तक ऐसे ही हालात रहेंगे। इस पश्चिमी विक्षोभ के गुजरने के बाद दो अप्रैल को एक और कमजोर श्रेणी का विक्षोभ सक्रिय होने जा रहा है, जिससे प्रदेश भर में बादलवाई और कहीं कहीं बूंदाबांदी की संभावना जताई गई है। राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि भाजपा सरकार हरियाणवी युवाओं को हरियाणा छोड़ने के लिए मजबूर कर रही है, लेकिन इस बार युवा भाजपा सरकार को हरियाणा छोड़ने के लिए मजबूर कर देंगे। Deepender Hooda India employment report 2024 पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे। इस रिपोर्ट से खुलासा हुआ है कि बेरोजगारी के चलते हरियाणा से भयंकर स्तर पर पलायन हो रहा है। हरियाणा के पचपन प्रतिशत पढ़े लिखे युवा रोजगार की तलाश में प्रदेश छोड़कर पलायन कर चुके हैं। युवा रोजी रोटी की तलाश में दूसरे प्रदेशों व विदेश में जा रहे हैं। सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि रिकॉर्ड तोड़ बेरोजगारी, कौशल निगम और अग्निवीर जैसी योजनाओं में युवाओं को पलायन के लिए मजबूर किया गया है। जो युवा फौजी बनकर अपने देश के बॉर्डर की रक्षा करना चाहते थे, आज वो डोंकी के रास्ते दूसरे देश के बॉर्डर क्रॉस करने को मजबूर हैं। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि कौशल निगम में पढ़े लिखे युवाओं से दिहाड़ी मजदूरी के रेट पर काम लिया जा रहा है।
हरियाणा शिक्षा विभाग ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए उन अभिभावकों की चिंता को खत्म कर दिया है जो उम्र की बाधा के चलते अपने बच्चों का पहली कक्षा में एडमिशन नहीं करवा पा रहे थे। शिक्षा विभाग ने फैसला लिया है कि जो बच्चे किसी भी स्कूल में केजी कक्षा में थे उन सभी को 1 अप्रैल 2024 से पहली कक्षा में एडमिशन दिया जाएगा, चाहे उनकी उम्र छह साल हो या फिर नहीं। बता दें कि हरियाणा सरकार ने नियम बनाया था कि छह साल की उम्र के बच्चे को ही पहली कक्षा में एडमिशन दिया जाएगा, लेकिन सरकार ने अब इस उम्र सीमा को एक साल के लिए खत्म करने का एक महत्वपूर्ण फैसला लिया है। साथ ही अभिभावकों को इससे बड़ी राहत मिलने वाली है। हालांकि 2024-25 के बाद इस प्रक्रिया को किस प्रकार आगे बढ़ाया जाएगा उसको लेकर अभी से स्थिति स्पष्ट नहीं की गई है। हरियाणा के सीएम Nayab Saini शनिवार की दोपहर बाद जींद के उचाना में कपास मंडी में आयोजित जनसभा में पहुंचे। उनके साथ हिसार लोकसभा से भाजपा प्रत्याशी रणजीत सिंह चौटाला, जींद के भाजपा विधायक डॉक्टर कृष्ण मिड्डा, राज्यसभा सांसद सुभाष बराला, भाजपा जिला अध्यक्ष राजू मोर भी साथ थे। सीएम बनने के बाद पहली बार Nayab Saini उचाना में पहुंचे हैं। एक तरह से भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में चुनावी शंखनाद माना जा सकता है। इस बार पूर्व केंद्रीय मंत्री बीरेंद्र सिंह और उनका परिवार भी रैली में नहीं है, क्योंकि बीरेंद्र सिंह के बेटे ब्रजेंद्र सिंह कांग्रेस ज्वाइन कर चुके हैं। जनसभा को सफल बनाने के लिए भाजपा नेताओं ने अपनी ताकत झोंक रखी है। सिरसा के पूर्व सांसद एवं प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पूर्व अध्यक्ष कुमारी शैलजा ने शनिवार को सिरसा पहुंचकर लोकसभा चुनाव में सिरसा सीट से चुनाव लड़ने का संकेत दिया। कांग्रेस भवन में मीडिया से बातचीत करते हुए कुमारी शैलजा ने कहा कि सिरसा की जनता ने उनके परिवार को बहुत प्यार दिया है। वे सिरसा सीट से दो बार सांसद रही। उनके पिता को भी सिरसा की जनता का बहुत आशीर्वाद मिला था। कुमारी शैलजा ने कहा कि कांग्रेस पार्टी हाईकमान लोकसभा चुनाव में उनके बारे में जो भी फैसला लेगा वे उन्हें मंजूर होगा। शैलजा ने कहा कि सिरसा के साथ साथ अम्बाला भी मेरी कर्म भूमि रही है। अम्बाला सीट से मैं दो बार सांसद रही। उन्होंने कहा कि अप्रैल के पहले सप्ताह में पार्टी हरियाणा की सभी 10 लोकसभा सीटों पर अपने उम्मीदवार घोषित कर देगी। बीजेपी सरकार पर हमला बोलते हुए कुमारी शैलजा ने कहा कि केंद्र व हरियाणा की बीजेपी सरकार पिछले 10 सालों से जनता की आंखों में धूल झोंक रही है। देश और प्रदेश का युवा आज रोजगार मांग रहा है, लेकिन सरकार युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रही है। वहीं महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ रखी है। शैलजा ने कहा कि हरियाणा में सीएम बदलाव महज एक ड्रामा है। सीएम का चेहरा बदला है, लेकिन व्यवस्था नहीं बदली। संयुक्त किसान मोर्चा की राष्ट्रीय कोऑर्डिनेशन कमेटी की विस्तारित मीटिंग रोहतक के छोटूराम पार्क में शनिवार को संपन्न हुई, जिसमें किसान संगठनों के राष्ट्रीय स्तर के प्रतिनिधि शामिल हुए। आठ सदस्यीय अध्यक्ष मंडल में डॉक्टर दर्शनपाल, बलबीर सिंह राजेवाल, सत्यवान, इंद्रजीत सिंह, आशीष मित्तल, केडी सिंह, चंद्रशेखर, जोगिंद्र नैन के संचालन में चली महत्वपूर्ण मीटिंग में भाजपा को दंडित किए जाने के आह्वान को लागू करने की योजना पर विचार विमर्श किया गया। चौदह मार्च को रामलीला मैदान में हुई किसान मजदूर महापंचायत में संकल्प पत्र पास किया गया था कि भाजपा का विरोध उसे बेनकाब करने और दंडित करने का निर्णय लिया। इस संबंध में राष्ट्रीय बैठक में सहमति बनी कि अलग अलग प्रदेशों में चल रहे Kisan Andolan को जन आंदोलन का रूप देने की दिशा में ट्रेड यूनियनों, खेत मजदूर, छात्र, युवा, महिला व सामाजिक संगठनों को इसके साथ जोड़कर व्यापक स्तर पर प्लेटफॉर्म का निर्माण किया जाएगा। इसके लिए राज्य आधारित रणनीति बनाने के लिए विभिन्न तबकों के सम्मेलन और जन पंचायतें आयोजित की जाएंगी। आठ अप्रैल को चंडीगढ़ और इक्कीस मई को जगराओं में महापंचायत होगी।
हरियाणा के हिसार में भाजपा की विजय संकल्प रैली हुई। हांसी के नई अनाज मंडी में आयोजित इस रैली में सीएम Nayab Saini पहुंचे। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी को इस बात के बारे में बताना है कि हांसी के लोग तीसरी बार भाजपा का कमल खिलाने को तैयार हैं। नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने अपने उम्मीदवार बनाकर रणजीत चौटाला को आपके बीच भेजा है। उन्होंने कहा कि हांसी की भूमि पर मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार आने का मौका मिला, मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। उन्होंने कहा कि ऐसा सिर्फ बीजेपी में हो सकता है और कहीं नहीं, जिन्होंने एक गरीब के बेटे को मुख्यमंत्री बना दिया। बाकी पार्टियों में मुख्यमंत्री के बेटे को ही मुख्यमंत्री बनाया जाता है। उन्होंने कहा कि मनोहर लाल ने सीएम बनते ही एक प्रण लिया था कि बिना खर्ची और पर्ची के गरीबों के बच्चे की मेरिट के आधार पर नौकरी लगे। बीजेपी ने खर्ची व पर्ची को बंद कर दिया, जिससे कि हर एक वर्ग सरकारी नौकरी ले सके। वहीं हांसी के विधायक विनोद भयाना ने कहा कि 2014 से पहले अगर किसी बच्चे का इंटरव्यू होता था तो वह कभी विधायक के चक्कर काटता और कभी सांसद के और कभी मंत्री के। बीजेपी की सरकार आने के बाद चक्कर काटने बंद हो गए। एक अप्रैल से नए वित्त वर्ष की शुरुआत होने जा रही है और वित्त वर्ष के पहले ही दिन कई नियमों में बदलाव देखने को मिलेंगे। ऐसा ही एक नियम प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से संबंधित है। इस योजना के तहत पात्र लाभार्थियों को वित्त वर्ष 2024-25 के दौरान घरेलू रसोई गैस सिलेंडर यानी एलपीजी पर तीन सौ रुपए की छूट जारी रहेगी। बता दें कि एलपीजी सिलेंडर पर तीन सौ रुपए सब्सिडी की छूट इकतीस मार्च दो तक ही थी, लेकिन केंद्र की मोदी सरकार ने लोकसभा चुनाव की तारीखें घोषित होने से पहले इस सब्सिडी को इकतीस मार्च दो तक बढ़ा दिया था। नए वित्त वर्ष यानी एक अप्रैल से नियम लागू हो जाएगा। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत लाभार्थियों को साल में 12 सिलेंडर पर सब्सिडी प्रदान की जाती है। इसके तहत घरेलू रसोई गैस सिलेंडर पर तीन सौ रुपए की छूट मिलती है। सब्सिडी की रकम सीधे पात्र लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की जाती है। इस तरह सामान्य ग्राहकों के मुकाबले उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को सिलेंडर तीन सौ रुपए सस्ता मिलता है। हरियाणा में आमजन पर महंगाई का एक और झटका लगने वाला है। National highway authority of India यानी एनएचएआई ने एक अप्रैल से टोल दरों में बढ़ोतरी का फैसला लिया है। यानी इस दिन से वाहन चालकों को सफर करने के लिए अपनी जेब और अधिक ढीली करनी होगी। वहीं हिसार की बात करें तो यह मैयर टोल प्लाजा पर कार के एकतरफा टोल टैक्स में पांच रुपए की बढ़ोतरी हुई है। इसके अलावा चौधरीवास, सरसोद और लांदड़ी टोल प्लाजा पर भी टैक्स दरों में वृद्धि की गई है। टोल टैक्स दरों में बढ़ोतरी का शहर की सामाजिक संस्थाओं ने अभी से विरोध जताना शुरू कर दिया है। शहर के लोगों को किसी भी रूट पर जाना है तो उसे टोल टैक्स का भुगतान करना पड़ता है। हिसार संघर्ष समिति के अध्यक्ष जितेंद्र श्योराण ने एक अप्रैल से टोल दरों में बढ़ोतरी का विरोध करते हुए कहा है कि आम आदमी की जेब पर डाका डालने का काम किया जा रहा है। उन्होंने डीसी को पत्र सौंपकर टोल दरों में बढ़ोतरी न करने और जो टोल प्लाजा दूरी की सीमा के नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं उन्हें हटाने की मांग उठाई है। यदि प्रशासन द्वारा उनकी बात पर गौर नहीं किया गया तो एक बड़ा जन आंदोलन छेड़ा जाएगा। हरियाणा के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए एक जरूरी खबर है। सरकारी स्कूलों में एक अप्रैल से शुरू होने वाले नए अकादमिक सत्र में कक्षा नौ से लेकर बारह तक के छात्रों को ऑनलाइन शुल्क जमा कराने की सुविधा मिलेगी। आधिकारिक तौर पर कैशलेस ट्रांजैक्शन की शुरुआत कर रहे शिक्षा विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। हरियाणा शिक्षा विभाग ने अपने आदेश में कहा है कि कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक के किसी भी विद्यार्थी की फीस जमा नहीं की जाएगी। सभी छात्रों को ऑनलाइन भुगतान करना होगा। छात्रों को ऑनलाइन फीस जमा कराने का प्रशिक्षण दिया जाएगा। शिक्षा विभाग के अधिकारियों का कहना है कि अब छात्र केवल ऑनलाइन ही फीस जमा करा सकते हैं। फीस ऑनलाइन कैसे जमा की जाती है, इसके लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करना होगा ताकि फीस जमा कराने में किसी प्रकार की कोई परेशानी न आए और आसानी से वे अपनी फीस जमा करा सकें।
सरसों की सरकारी खरीद आड़तियों के जरिए नहीं किए जाने पर चरखी दादरी के अनाज मंडी में आड़तियों में लगातार रोष देखने को मिल रहा है। स्थानीय मंडी के आड़ती शनिवार को एक बार फिर से मार्केट कमेटी कार्यालय के बाहर प्रधान रामकुमार रिटोलिया की अगुवाई में एकत्रित हुए। इस दौरान उन्होंने उनकी मांगे पूरी नहीं किए जाने पर नारेबाजी कर रोष जताया और सांकेतिक धरना दिया। इस दौरान समिति पदाधिकारियों व आड़तियों के बीच जमकर बहस हुई। बता दें कि सरकार के निर्देश अनुसार अनाज मंडी में सरसों की सरकारी खरीद शुरू हो चुकी है, लेकिन आड़तियों की मांगे पूरी नहीं किए जाने के कारण वे लगातार सरसों खरीद का विरोध कर रहे हैं, जिस कारण सरसों खरीद गति नहीं पकड़ पा रही है। आड़तियों की मांग है कि सरसों की सरकारी खरीद उनके जरिए की जाए और उन्हें आड़त दी जाए, जबकि सरकार हैंडलिंग एजेंट के जरिए सरसों की सरकारी खरीद कर रही है। इसी को लेकर आड़तियों में रोष व्याप्त है। देश भर में लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियों को अमली जामा पहनाने में जुटे हुए हैं। इसी कड़ी में बीजेपी ने घोषणा पत्र समिति का ऐलान कर दिया है। इसके अध्यक्ष राजनाथ सिंह और संयोजक की जिम्मेदारी निर्मला सीतारमण को सौंपी गई है। खास बात यह है कि इस सूची में कई ऐसे नेताओं को जगह दी गई है जो हालिया दिनों में कांग्रेस पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए हैं। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने इस समिति का ऐलान करते हुए कहा कि इसमें विभिन्न राज्यों से सत्ताईस नेताओं को शामिल किया गया है, जबकि हरियाणा से बड़े जाट नेता ओम प्रकाश धनखड़ को इस सूची में जगह दी गई है। फिलहाल वे पार्टी के राष्ट्रीय सचिव की जिम्मेदारी देख रहे हैं। इससे पहले धनखड़ हरियाणा बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के पद पर भी रह चुके हैं। ओम प्रकाश धनखड़ हरियाणा में बीजेपी का बड़ा जाट चेहरा है। वह रोहतक से आते हैं, जिसे पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा का गढ़ भी माना जाता है। हरियाणा में गाड़ियों के शीशों पर काली फिल्म लगाने वाले लोगों के लिए बड़ी खबर है। अगर आप हरियाणा में काली फिल्म लगाकर वाहन चला रहे हैं तो आपके लिए बड़ी परेशानी हो सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि हरियाणा पुलिस की ओर से एक से सात अप्रैल तक विशेष अभियान चलाया जाएगा। ऐसे वाहनों पर दस हजार रूपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा। पुलिस महानिदेशक शत्रुजीत कपूर ने कहा कि हरियाणा पुलिस ऐसे वाहन चालकों पर शिकंजा कसने जा रही है जो अपने वाहनों के शीशे पर काली फिल्म लगाकर घूम रहे हैं। शीशों पर काली फिल्म लगाना यातायात नियमों के विरुद्ध है। ऐसे वाहन चालकों के खिलाफ हरियाणा पुलिस सख्त कार्रवाई करेगी। डीजीपी कपूर ने आम जनता से अपील किया है कि अगर कोई भी नागरिक बुलेट पटाखे जलाते या फिर वाहनों पर काली फिल्म लगाता हुआ पाया जाता है तो वे इसकी सूचना हरियाणा 112 पर अवश्य दें ताकि उनके खिलाफ तुरंत कार्रवाई की जा सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली में निर्भया जैसी घटना सामने आने के बाद से सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली समेत अन्य राज्यों में काले शीशों के इस्तेमाल पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शनिवार को चार शख्सियतों को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया। इनमें पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर और कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन शामिल हैं। भाजपा के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी को आज यानी इकतीस मार्च को भारत रत्न दिया जाएगा। न्यूज एजेंसी एएनआई ने बताया कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू रविवार को आडवाणी के घर जाकर उन्हें सम्मानित करेंगे। तबीयत खराब होने के कारण वे यहाँ नहीं आ सके। आडवाणी के घर पीएम मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा मौजूद रहेंगे। राष्ट्रपति भवन में आयोजित कार्यक्रम में चारों शख्सियतों के परिजनों ने यह सम्मान हासिल किया। केंद्र ने इस साल पांच हस्तियों को भारत रत्न सम्मान देने का ऐलान किया था। साल 2014 में सत्ता संभालने के बाद से मोदी सरकार के कार्यकाल में मदन मोहन मालवीय, अटल बिहारी वाजपेयी, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख को यह सम्मान मिल चुका है। 2024 के पांच हस्तियों को मिलाकर बात करें तो इस सम्मान को अब तक हासिल करने वालों की संख्या तिरपन पहुंच गई है।
सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी ने स्टेनोग्राफर हेड कांस्टेबल पदों के लिए परिणाम जारी कर दिया है। जो उम्मीदवार एसएसबी ट्रेडमैन के लिखित परीक्षा में भाग लिए थे वे एसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना परिणाम चेक कर सकते हैं। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार बात करें तो शॉर्टलिस्ट किए गए उम्मीदवारों को अब एएसआई स्टेनोग्राफर, हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल के पद के लिए कौशल परीक्षण और दस्तावेज के सत्यापन के लिए बुलाया जाएगा। कौशल परीक्षा के लिए उम्मीदवार प्रवेश पत्र आधिकारिक वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीदवारों का आखिरी चयन शारीरिक परीक्षण, लिखित परीक्षा, दस्तावेज सत्यापन और मेडिकल परीक्षा के आधार पर होगा। आज खबरों में इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।